हाय एवरीवन, नमस्ते, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ पॉन्ड्स की बीबी क्रीम है, जिसका review plus demo दोनों आप लोगों के साथ शेयर करूंगी मैं। तो इस तरीके के कार्डबोर्ड बॉक्स में आती है, जिसका कलर बहुत ही प्यारा है, एकदम गर्लिश कलर है। ये Pond's BB BB plus cream है, आइवरी शेड मेरे पास है। ये इंस्टेंट स्पॉट कवरेज है, लाइट मेकअप ग्लोइंग फार्मूला है इसका। और बात करें इसकी, लाइट वेट एक फाउंडेशन है, S P F thirty P A plus plus के साथ आती है विद सनस्क्रीन। बात करें इसके बैक साइड की, तो बैक साइड में यहाँ पर और कुछ नहीं है, सिर्फ इसके आपको जो भी इसके अंदर ऐड किया गया है, जैसे कि S P F thirty P A plus plus आपको इसमें मिल जाता है, vitamin B E B three मिल जाता है आपको, ग्लिसरीन मिल जाती है आपको, ये सब इसके पीछे मेंशन किया हुआ है। कवरेज अच्छी खासी ये दे देता है, ब्लैक स्पॉट्स कवर कर देता है। आप इसे इंस्टेंट लुक के लिए यूज़ कर सकते हो, यही सब यहाँ पर मेंशन किया हुआ है। ये कैसे वर्क करता है, मैं भी इसके पीछे जो मेंशन किया हुआ है वो नहीं, आपको वर्क दिखाऊंगी कि ये कैसे वर्क करता है। आगे देखते हैं। यहाँ साइड में इसके दोनों जो शेड हैं वो मेंशन किए गए हैं, जो इसमें नेचुरल एंड आइवरी जो शेड है, दो ही शेड इसमें अवेलेबल है। तो अगर आप थोड़ी सी लाइट, आपकी जो स्किन का जो कलर है वो थोड़ा लाइट है तो आप आइवरी यूज़ कर सकते हो। अगर थोड़ा डल में आ जाता है आपका फेस, थोड़ा डस्की स्किन में आ जाता है तो आप नेचुरल यूज़ कर सकते हो। How to use लिखा गया है कि इसे यूज़ कैसे करना है। नॉर्मली आप अपनी फिंगर के टिप से भी इसे यूज़ कर सकते हो, बहुत अच्छे से ब्लेंड हो जाता है ये फॉर्मूला। अगर बात की जाए तो आप इसे ब्यूटी ब्लेंडर से, ब्रश से भी लगा सकते हो। इसकी वार्निंग नीचे दी गई है। वार्निंग में यही दिया गया है कि आप इसको सनलाइट में ना निकलें इसको लेके। अगर आपको थोड़ी सी भी ईचिंग या प्रॉब्लम हो रही है इसको लगाने के बाद तो तुरंत ही अपना फेस वॉश कर लीजिए। अगर इसकी नेट वेट की बात की जाए तो ये हमको मिलता है नाइन ग्राम, और प्राइस की बात की जाए तो ये मुझे मिलता है सेवेंटी फाइव रुपीज़ का नाइन ग्राम प्रोडक्ट ये हमको मिल जाता है। तो इंग्रेडिएंट्स की जो लिस्ट है यहाँ पर मैं स्क्रीन पर मेंशन कर रही हूँ, आप वीडियो को स्टॉप करके इसके जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो जान सकते हो। अब बात करते हैं इसके अंदर की पैकेजिंग की, तो इस तरीके से ओपन करने के बाद ये एक ट्यूब पैकेजिंग हमें मिल जाती है, जो कि ट्यूब पैकेजिंग के अंदर भी वही सब मेंशन किया हुआ है ट्यूब पर जो बाहर इसके जो बॉक्स पर मेंशन किया हुआ था। अब हम बहुत ही क्यूट लग रही है, बहुत ही प्रीटी सी है। अगर कोई लड़की अपने पर्स में इसे कैरी करना चाहे तो एक ट्रैवल फ्रेंडली प्रोडक्ट आप इसे बोल सकते हो। बहुत ही ईजिली आपके पर्स में अपनी जगह बना लेगी, बहुत ही प्रीटी सी है। और यहाँ पर वो ही सब मेंशन किया हुआ है जो मैंने आपको बताया था, बॉक्स पे मेंशन किया हुआ था। अगर इसकी सेल्फ लाइफ की बात की जाए तो ये आपको थ्री इयर्स की मिल जाती है। मैंने इसको ये फोर फोर ट्वेंटी टू में इसको मैंने परचेज़ किया था और ये थ्री ट्वेंटी फाइव में एक्सपायर्ड होगी, तो बहुत अच्छी खासी इसकी जो सेल्फ लाइफ है वो हमें मिल जाती है। अब हम इसको मैं आप इस तरीके से ओपन करते हैं तो जो इसका ये कैप है ना बहुत ही प्यारा है, बहुत ही इजी है, और इस तरीके से जो इसकी नोक दी गई हुई ना आगे की, मुझे बहुत ही प्यारी लग रही है।
इससे ईजिली आप डॉट डॉट कर कर भी अपने पूरे फेस पे लगा सकते हो। तो इस तरीके से मैं अपने पहले बैक हैंड पर ले रही हूँ इसको। अब हम इसको यूज़ करके देख लेते हैं। इस तरीके से मैं अपने बैक हैंड पर मैं इसके डॉट डॉट लगा रही हूँ इस तरीके से अच्छे से, और ऐसे ही आपको अपने फेस पर लगाना है अच्छे से डॉट। और आप देख पा अपने भी हैंड्स को, अगर आप ये आप मेरी वीडियो देख रहे हो तो अपने हैंड्स देखो, बैक हैंड पर बहुत ज़्यादा लाइनें होती हैं जो स्किन की, जो नेट, जो हमारी हैंड्स की जो स्किन होती है उसमें बहुत सारी लाइन्स होती हैं, बट स्किन की जो, जो फेस का जो स्किन है उस पर इतनी लाइंस नहीं होती, फेस पे इतनी लाइंस नहीं होती हैं, उस पर तो और अच्छे से का अपनी जगह बना लेगा। जैसे ये मेरे हैंड पे बनाने वाला है, बहुत ही स्मूथली हैंड से ही मैंने इसको रब किया है, बहुत ही स्मूथली इसने अपनी जगह बना ली है। बट मैं आपको ये ज़रूर बोलूँगी, अगर आप ड्राई स्किन वाले हो तो आप इसको लगाने के बाद इसको ऐसे ही छोड़ सकते हो, आपको ज़रूरत नहीं है इसे लॉक करने की। बट अगर आप ऑयली स्किन वाले हो या आपके फेस पे रिंकल्स वगैरह की प्रॉब्लम ज़्यादा है तो आप इसको एक कॉम्पैक्ट पाउडर से लॉक कर सकते हो, बहुत ही अच्छे से ये लॉक हो जाएगा और अच्छी खासी कवरेज दे देगा। ये डार्क स्पॉट, डार्क सर्कल वगैरह कवर कर सकता है, इतना मैं आपको नहीं बोल सकती कि ये इतना, मुझे नहीं लगा कि ये इतना अच्छा वर्क करेगा। बस एक टिंटेड फाउंडेशन, टिंटेड मॉइस्चराइज़र आप इसे बोल सकते हो कि मॉइस्चराइज़र में हल्का सा टिंट दे दिया गया है, तो आप इसको लाइट वेट फाउंडेशन बोल सकते हैं। बट आप इसको ये नहीं बोल सकते कि ये आपके डार्क स्पॉट, डार्क सर्कल को कवर करता है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये एक लाइट वेट फार्मूला है बस, और कुछ नहीं है। दिख रहा होगा आपको थोड़ा सा फ़र्क दिखता है, बट आपके डार्क स्पॉट, डार्क कवर, जो डार्क स्पॉट या डार्क सर्कल है उन्हें कवर नहीं कर सकता है। हाँ, अगर आप ऑफिस गोइंग गर्ल हो, कॉलेज गोइंग गर्ल हो या डेली बेसिस में अगर आप लगाते हो तो आप इसे यूज़ कर सकते हो, मार्केट जा रहे हो तब लगा सकते हो। आप इसको ओकेशनली फंक्शन में नहीं यूज़ कर सकते। मैं इसको आपको बिल्कुल भी रेकमेंड नहीं करूँगी। फाउंडेशन ज़्यादा अच्छा है, कंसीलर ज़्यादा अच्छा है, ये बीबी क्रीम उसका जगह नहीं ले सकती है, इतनी अच्छी नहीं है। बट हाँ, अगर कभी-कभी यूज़ करना है, आपको लाइट वेट चाहिए, अगर फेस पे भी no makeup makeup करना है तो आप तब इसे यूज़ कर सकते हो। तो इस तरीके से कुछ वर्क करती है। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, पसंद आई होगी। अगर आपका कोई भी डाउट रह गया, आपको कुछ समझ में नहीं आ गया आया है, मैंने कुछ भूल गई हूँ आपको बताना, तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हो। मैं आपकी हर कमेंट का जवाब देती हूँ। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, अच्छी लगी होगी। अगर ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। इससे जुड़ा आपका कोई भी सवाल है तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हो। चैनल पर पहली बार तो please subscribe my channel, subscribe करके थैंक यू सो मच इस वीडियो के लिए, थैंक यू. नेक्स्ट वीडियो देख लिए bye bye, thank you for watching.